Hello guys welcome back to my channel so ये रीडिंग है पाइसेस यानी कि मीन ज़ोडिएक साइन के लिए। क्या बताते हैं टैरो कार्ड्स फैब 2021 आप लोगों का कैसा रहने वाला है? क्या मैसेजेस हैं, क्या गाइडेंस है टैरो कार्ड्स की तरफ़ से आप लोगों के लिए? सो, यहाँ पर मैं आपके लिए कुछ कार्ड्स पुल करती हूँ। लेट्स सी क्या आता है। Wheel of fortune two of cups queen of pentacles justice sorry justice nine of pentacles and the empress. Okay. So सबसे पहले व्हील ऑफ़ फॉर्च्यून हमें क्या बताता है? व्हील ऑफ़ फॉर्च्यून हमें ये बताता है कि आपकी लाइफ में चेंजेस आने वाले हैं पॉजिटिव चेंजेस ठीक है? और यहाँ आपको काफ़ी कुछ अच्छा देखने को मिलेगा, काफ़ी कुछ पॉजिटिविटी आपको मुड़ती, दिखती हुई लाइफ लाइफ में नज़र आएगी हर तरह से। फाइनेंशियली आप स्ट्रांग होते हुए नज़र आएँगे खुद को और LOVE LIFE आपकी और ज़्यादा अच्छी होती हुई मुझे नज़र आ रही है। मतलब ऑलमोस्ट आपको यहाँ पर बहुत कुछ अब अच्छा मिलेगा लाइफ में, ठीक है? क्योंकि अब चीज़ें जो है वो आपके अकॉर्डिंग चलती हुई नज़र आएँगी, ठीक है? इसके बाद जो आप लोगों के लिए कार्ड्स आया है वो है two of pen two of cups. Two of cups हमें बताते हैं कि टू ऑफ़ कप्स हमें ये बताते हैं कि आप दो लोग मिलकर किसी एक काम को मुकम्मल करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है? मतलब आप एफर्ट्स कर रहे हैं ताकि चीज़ें जो हैं और अच्छी हो जाएं। एक पार्टनरशिप हो सकती है या फिर अगर आप ये बिज़नेस के पर्पज़ से देख रहे हैं तो डेफिनेटली पार्टनरशिप है, लेकिन अगर आप इसको एक LOVE LIFE के पर्पज़ से इस रीडिंग को देख रहे हैं तो आपकी लाइफ में कोई बहुत ही पॉजिटिव पर्सन आने वाला है जो कि आपकी आम, मैं ये कह सकती हूँ कि जिससे आपकी लाइफ जो है बहुत पॉजिटिव हो जाएगी, चेंज हो जाएगी, जहाँ आपको बहुत अच्छे चेंजेस नज़र आएंगे अपनी LOVE LIFE में, ठीक है। इसके बाद जो आप लोगों के लिए कार्ड्स आया हुआ है queen of pentacles. Queen of pentacles का मतलब ये है कि अगर आप कोई मैन है और अगर आप लव रीडिंग के पर्पज़ से इस वीडियो को देख रहे हैं, लव या फिर फाइनेंसेस के लेकर को लेकर, तो मैं आपको बताना चाहूँगी कि आपकी लाइफ में जो मनी चेंजेस आएंगे वो किसी वुमेन के थ्रू आएंगे, ठीक है। किसी वुमेन के थ्रू आपकी लाइफ में मुझे मनी चेंजेस आते हुए दिखाई दे रहे हैं। पॉजिटिविटी है काफ़ी ज़्यादा, छोटे मोटे मनी चेंजेस नहीं है, अच्छे लेवल के मनी चेंजेस हैं, ठीक है। मतलब आप फाइनेंशियली अच्छे ज़्यादा अच्छे से स्ट्रांग हो जाएंगे। और अगर आप कोई लेडीज़ वीडियो को देख रही हैं तो उनके लिए मैं ये बताना चाहूँगी कि आपकी लाइफ में पैसा आने वाला है। आप अपने आ, मैं ये कहना चाहती हूँ कि आप आपकी प्लैनेट्स में स्टार्स में कुछ चेंजेस ऐसे आने वाले हैं जो आपकी लाइफ में आपको फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर देंगे, ठीक है? और इसके बाद हमारे पास कार्ड आया है जस्टिस। जस्टिस का कार्ड हमें ये बताता है कि जस्टिस का कार्ड हमें डायरेक्ट ये मीनिंग देता है कि आपने जैसा अपनी लाइफ में अच्छे कर्म करे होंगे, बुरे कर्म करे होंगे, उसके अकॉर्डिंग आपको फल मिलेगा, ठीक है? तो इस चीज़ से घबराने की ज़रूरत नहीं है बिकॉज़ सबको पता है कि हमने कैसे कर्म करे हैं। ऑब्वियसली हर कोई अच्छे कर्म करके ही सब कुछ करता है, ठीक है? एफर्ट्स करते हैं सब कि हमारे हाथ से पुण्य ही हो, तो उस हिसाब से डेफिनेटली लाइफ में चेंजेस आएंगे और पॉजिटिव ही चेंजेस आते हुए नज़र आ रहे हैं। इसके बाद नाइन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड आया। नाइन ऑफ पेंटिकल्स हमें बताते हैं मनी चेंजेस, ठीक है, जो कि हमें क्वीन ऑफ पेंटिकल्स भी बताते हैं। वहीं एम्प्रेस का कार्ड भी हमारे पास आया है। तो यहाँ पर हमें ये पता चलता है कि मनी रिलेटेड चेंजेस आपके लाइफ में आने वाले हैं, लग्जरी आपको मिलने वाली है और घूमना फिरना इन सब चीज़ों को लेकर आप काफ़ी आगे बढ़ने वाले हैं। आपकी लाइफ जो है वो अच्छा मोड़ लेने वाली है, पॉजिटिव मोड़ लेने वाली है, जहां आपको ना पैसों में कमी होगी, ना आपकी लग्जरियस में कमी होगी, ना आपको LOVE LIFE में कभी कोई कमी लगेगी, ठीक है। तो ऑलमोस्ट सब कुछ बहुत अच्छा ही है, लेकिन फिर भी हम आप लोगों के लिए गाइडेंस कार्ड निकालते हैं और देखते हैं कि क्या आती है आपके लिए गाइडेंस। ओके, तो आप लोगों के लिए गाइडेंस है द हर्मिट। द हर्मिट का मतलब ये है कि आप आगे बढ़ते रहिए, ठीक है। आप जिस भी फील्ड की तरफ अभी काम कर रहे हैं या आप सोच रहे हैं उस तरफ आप आगे बढ़िए, आपको रास्ता मिलेगा। उस नॉलेज की तरफ आगे बढ़िए, आपको सक्सेस मिलेगी और ज़्यादा पॉजिटिविटी, फाइनेंशियली, इमोशनली आप स्ट्रांग होते जाएंगे। तो मतलब एक जगह रुकिए मत, आगे बढ़ते रहने की कोशिश कीजिए, ठीक है। तो ये रीडिंग थी पाइसेस आप लोगों के लिए। ये रीडिंग अच्छी लगी हो देन वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। Thank you so much, bye bye, take care.